पूर्वांचल की सबसे चर्चित सीटों में शामिल गाज़ेपूर सीट पर भी बीजेपी ने अपने प्रत्याशी की घोश्टा करती है ये सीट इसलिए चर्चित है क्योंकि यहां से मुखतार अंसारी की भाई अफजाल अंसारी सपा की टिकेट पर मैदान में है बीजेपी ने सीट पर उमीदवार उतारकर सबकों चौका दिया है चर्चाए चल रोहीती के सीट से फ्रैशननदराई के बेटे प्यूश राए या फिर मनोज सिन्हा की घर से कोई उमीदवार हो सखता है खुद मनोज सिनहा का नाम भी चर्चा में रहा, लेकिन वीजेपी ने हैरान करते हुए पारसनात राय परदाव लगा दिया। ये वो नाम है जो सियासी गल्यारों में बहुत चर्चा में कभी नहीं रहा। तो कौन है पारसनात राय पुराने वीजेपी के नेता हैं जो मोहन मालवी इंटर कॉलेज सिखडी के प्रबंधक है राय पहली बार किसी चुनाव में किसमत आजमाएंगे पारसनाथ राय का नाम खोशी थोरी के बाद इस्थानिय पत्रकार भी है रान है कि इसा चैणलों पे खुद नाम चल ला था तमाम बड़े बड़े चेहरे थे लेकिन पारसनाथ राय आपको बता दी कि अफजाल अंसारी यहां से मजबूत उमीदवार है वो 2019 में बसपा सपागट बंधन में बसपा के चिन्हें पर चुना हुजेते थे इस बार वो सपा के उमीदवार हैं वही कहा जा रहा है कि मुख्तार की मौत के बाद गाज़ेपूर मौगोसी समेट कई सीचों पर असर पड़ा है यहां के समय करण काफी बदले हैं ऐसे में गाज़ेपूर में अफजाल अंसारी के सामने पारस नाथ राए को मीदवार बनाने की फैसली को आप कैसी देखते हैं क्या बीजेपी के पारस नाथ राए अफजाल के सामने मजबूत खिराड़ी होंगे इस पर आपी राय कॉमेंट बॉक्स में जरूर रखे गाजी पुर्सिवनेसिंग के रेपोर्ट यूपी तक